Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एनएचपीसी के बारे में, तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पहले हम लोग कंपनी के थोड़े बहुत हाईलाइट्स ले लेते हैं, फिर आते हैं कंपनी के चार्ट्स पे और देखते हैं वहाँ पे काफ़ी तेज़ी से रिकवरी चल रही है तो हमारा प्लान ऑफ एक्शन क्या हो सकता है। अब यहाँ पे कंपनी की अगर बात की जाए तो कंपनी 1 लाख करोड़ के आसपास की है, मतलब एक देखा जाए तो काफ़ी बड़ी कंपनी है और एक तरह से यहाँ पे पीएसयू मतलब गवर्नमेंट अंडरटेकिंग कंपनी है। अब यहाँ पे अगर मेनली देखा जाए तो यहाँ पे पावर जनरेशन कंपनी करती है, बट उसके अंदर भी अगर देखा जाए तो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी सबसे ज़्यादा जनरेट करती है, मतलब पानी से सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंपनी प्रोड्यूस करती है यहाँ पे। अब उसके बाद अगर देखा जाए तो एक तरह से रिन्यूएबल सेक्टर के अंदर है और यहाँ पे एनर्जी नीड्स ये कहा जाता है कि ट्वेंटी ट्वेंटी फिफ्टी तक ऑलमोस्ट यहाँ से डबल हो जाएंगी या ट्रिपल भी हो सकती हैं। तो एक तरह से अगर देखा जाए तो ग्रोथ मतलब एक मिलना लॉन्गर टर्म में यहाँ पे काफ़ी कह सकते हो कि एविडेंट है और वो हम लोग को देखने के लिए मिलेगा, बट एक स्लो पेस पे ही मिलेगा। यहाँ पे अगर देखा जाए तो कंपनी ऑलरेडी कह सकते हो कि काफ़ी बड़ी हो चुकी है और एनर्जी नीड्स डबल भी होती है। तो यहाँ पे देखने वाली बात होगी कि यहाँ पे इसके मार्केट शेयर कितनी तेज़ी से बढ़ते हैं। मतलब रिसर्च में कई चीज़ें इंक्लूड करनी पड़ती है पूरी। अगर यहाँ पे कह सकते हो कि एनर्जी नीड्स डबल हो रही हैं तो उसके अंदर सोलर भी होगा, हाइड्रो भी होगा, थर्मल भी होगा और साथ ही साथ यहाँ पे हाइड्रोजन मतलब कि कह सकते हो कि न्यूक्लियर पावर बेस्ड एनर्जी भी होने वाली है। तो इन चारों में सबसे ज़्यादा बड़ा मार्केट शेयर कौन लेगा, उसके बाद ये देखने वाली बात होती है कि कौन सी कंपनी वहाँ पे लीड करती है, तो वहाँ से आप लोग ज़्यादा रिटर्न कमा सकते हो। देखो पूरी इंडस्ट्री डबल हो रही है तो चांसेस रहते हैं कि जो कंपनी उसके अंदर है वो ग्रो तो करेंगी, बट ऐसा मान लेते हैं कि पहले के सबसे एग्जांपल अभी लिए कि जैसे सोलर पावर की यहाँ पे मार्केट शेयर बहुत ही कम है, वहाँ पे सिर्फ 20% अभी लोग यहाँ पे टोटल मार्केट में अभी उसको कंज्यूम करते हैं। तो आने वाले समय में अभी फिलहाल क्योंकि सोलर पे ज़्यादा फोकस किया जा रहा है और यहाँ से मार्केट हमारी डबल होने वाली है, तो एक तरह से अगर वो देखा जाए तो मल्टीफोल्ड टाइम्स वहाँ पे बढ़ सकता है और वहाँ पे हम लोगों को कह सकते हो कि रिटर्न कमाने का जो अपॉर्चुनिटी है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाता है। तो ऐसे अगर देखा जाए तो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी के अंदर भी हम लोग को थोड़ी बहुत अपॉर्चुनिटी नज़र आ सकती है, क्योंकि एक तरह से काफ़ी कह सकते हो कि क्लीन यहाँ पे सोर्स ऑफ यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी है, बट इसके साथ साथ थोड़ा सा कैपिटल इंटेंसिव भी हो जाता है, तो ये भी चीज़ हम लोग को देखनी होगी। ओवरऑल अगर देखा जाए तो यहाँ पे हमें लगता है कि ठीक ठाक पेस से ग्रोथ मिल सकती है। सोलर से थोड़ी सी कम मिलेगी, विंड से थोड़ी सी कम मिलेगी और साथ ही साथ अगर देखा जाए तो क्योंकि काफ़ी थोड़ी सी बड़ी कंपनी है तो हमें लगता है कि उस पेस पे रिटर्न यहाँ पे कंपनी का नहीं बन पाएगा। यहाँ पे मेनली अगर देखा जाए तो 12-13% के आसपास अगर एनुअल रिटर्न मिल जाता है तो एक काफ़ी डिसेंट रिटर्न माना जाएगा यहाँ पे। अभी उसके अलावा अगर देखा जाए तो डिविडेंड यील्ड भी कंपनी का ठीक है। यहाँ पे अगर प्रॉफिट एंड लॉस में नीचे आओगे, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर देखोगे तो सेल्स आप लोग देख सकते हो कि काफ़ी समय से यहाँ पे स्टेबल है, बहुत तेज़ी से नहीं बढ़ रही, ना बहुत तेज़ी से घट रही है, ऑलमोस्ट इसी लेवल पे आपको नजर आएगी। सेम चीज़ आप लोग नेट प्रॉफिट के लिए भी देख सकते हो, ऑल्दो नेट प्रॉफिट यहाँ पे ऊपर नीचे हो सकता है। यहाँ पे मेन रीजन उसका टैक्सेशन है।
अब नीचे आते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में अगर देखा जाए तो प्रमोटर्स की होल्डिंग 70% है, एफआई की होल्डिंग यहाँ पे बढ़ रही है, डीआई की होल्डिंग ऑलमोस्ट सेम है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आया, थोड़ा सा कम हुआ है, इसका कोई मतलब नहीं है यहाँ पे। पब्लिक की होल्डिंग अगर देखी जाए तो 10% से कम होकर 6% पे आते नजर आ रही है। अब चार्ट्स पे अगर देखा जाए तो चार्ट्स पे अगर देखोगे तो यहाँ पे कंपनी गिरने के बाद वी शेप रिकवरी दी रही है। वी शेप रिकवरी आपको पता होगा, अगर हमारे साथ बने हुए हो तो वी शेप रिकवरी बहुत लंबे समय तक नहीं बन के रह पाती है। वो बेसिकली अगर ऊपर गई ऐसे तो नीचे भी ज़रूर उसी पेस पे आएगी। तो अभी के लिए क्या करना चाहिए, अभी के लिए थोड़ा सा वेट करना चाहिए। यहाँ पे बाय करने का मतलब नहीं बनता कोई। यहाँ पे अगर मार्केट थोड़ा सा पुल बैक लेती है, डब्ल्यू पैटर्न बनाती है, कप एंड हैंडल बनाती है, तब हम लोग यहाँ पे अभी फिलहाल पोजीशन ऐड कर सकते हैं। मेनली अगर मोटा मोटी अगर देखा जाए तो हम लोग को इन वाले लेवल से पहले ऐड करना है, मतलब कि यहाँ पे बेसिकली अगर इन वाले लेवल्स पे ऊपर जाता है, 107 के ऊपर ब्रेकआउट देता है, तो हमको इसके ऊपर ऐड करनी है। लेकिन एक तरह से अगर देखा जाए तो इसके पहले भी हम लोग को अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। वो कैसे पता चलेगा, वो अभी देखा जाए तो यहाँ पे वी शेप रिकवरी मिल रही है। वी शेप रिकवरी यहाँ पे पूरी तरह से नहीं मिलती है। वी शेप रिकवरी का मतलब है कि मार्केट दोबारा से गिर सकती है, तो या तो उसका वेट कर लेंगे हम, या तो दूसरी चीज़ यहाँ पे भी बॉटम पे ही हो सकता है कि डब्ल्यू पैटर्न या कप एंड हैंडल पैटर्न बन जाए, तो उस बेसिस पे भी हम लोग बाइंग कर सकते हैं। मतलब अगर करंट लेवल्स पे देखा जाए तो आज या कल के दिन पे ऐसे डायरेक्टली अगर ऊपर जाती है तब हम लोग नहीं ऐड कर सकते। बाइंग करने का तरीका बहुत ही सिंपल है, चार्ट खोलना है, चार्ट खोल के आपको बस 2 से 3 पैटर्न रिकॉग्नाइज करना है। पहली चीज़ यहाँ पे मान लेते हैं कि इन वाले लेवल्स के ऊपर नहीं गया, यहाँ पे अगर इस वाले लेवल के ऊपर जाता कोई बुद्धि नहीं लगानी, तब तो आप लोग ऐड कर ही सकते हो। लेकिन अगर यहाँ पे आपको यहाँ पे डब्ल्यू पैटर्न नजर आता है या यहाँ पे कप एंड हैंडल पैटर्न नजर आता है, या यहाँ पे मान लेते हैं कि इनफैक्ट एक inverted head and shoulder pattern भी नजर आ जाता है, तो उस बेसिस पे आप लोग ऐड कर सकते हो। तो मतलब आपको ये 2-3 पैटर्न मतलब कह सकते हो कि इसका आप लोगों को इंतजार करना है, वेट करना है बनने का। अभी डायरेक्टली ऐसे नहीं बाय करेंगे, क्योंकि अगर ऐसे बाय करेंगे तो स्टॉप लॉस हमारा जाएगा इन वाले लेवल्स पे मिनिमम, जो कि बहुत एक कह सकते हो सस्टेनेबल लेवल नहीं है। और सबसे अच्छा अगर स्टॉप लॉस लेने जाओगे तो वो आपको पड़ जाएगा काफ़ी नीचे इन वाले लेवल्स के आसपास, जो कि काफ़ी दूर है। तो अगर इतना लंबा स्टॉप लॉस लेने जाओगे तो कैपिटल ही आपका साफ हो जाएगा उतनी देर में आधा। तो उससे अच्छा है कि थोड़ा सा वेट करना यहाँ पे बेटर रहेगा। अभी के लिए फिलहाल चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Okay bye.